नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है इसका आज हम हिस्ट्री का सेक्शन डिस्कस करेंगे। आपको पता है कि हिस्ट्री के क्वेश्चन HPSSC में काफ़ी मात्रा में पूछे जाते हैं और रिपीटेड क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। तो हम उम्मीद करेंगे कि यहाँ से आपको हेल्प मिले जैसे कि पहले भी मिलती रही है। तो क्वेश्चन नंबर 64 से हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर पूछा गया है कबीर वॉज डिसिपल ऑफ, तो कबीर किसके शिष्य थे? कबीर किसके शिष्य थे? अगर हम कबीर की बात करेंगे तो कबीर के गुरु जो थे वो थे रामानंद। तो कबीर हुए रामानंद के शिष्य। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अगर आपसे पूछा जाए कि कबीर किसके समकालीन थे, तो कबीर जो था वो सिकंदर लोधी के समकालीन थे और कबीर के गुरु थे रामानंद। अगर रामानंद के बारे में जाने तो रामानंद के गुरु कौन थे? रामानंद के गुरु थे रामानुज। रामानुज जो था ये गुरु थे रामानंद के और रामानंद जो था वो गुरु थे कबीर के। ये आप एक थोड़ा सा सिनेरियो याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में ये पूछा जाता है। कई बार एक बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है कि तुकाराम जो था वो किसके समकालीन थे? तो तुकाराम किसके समकालीन थे? ये शिवाजी के समकालीन थे। तो ये तुकाराम के बारे में भी आप याद रखिए। यहाँ पर नानक भी दिया गया है। तो गुरु नानक देव के बारे में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गुरु नानक देव का जन्म कहाँ पर हुआ था? इनका जन्म जो था वो तलवंडी में हुआ था। तलवंडी जो है वो पंजाब में आता है। तो आधुनिक ये ननकाना इसको कहा जाता है। और वैसे तलवंडी बस आप याद रखिएगा कि तलवंडी में इनका जन्म जो था वो हुआ था। क्वेश्चन नंबर 65 देखिए, 65 ये जो पंजाब की मैंने आपको बताया कि ये तलवंडी पंजाब में आता है, ये पाकिस्तान वाला पंजाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है विच सूफी संत वॉज कॉल्ड महमूद इलाही। तो किस सूफी संत को महमूद इलाही कहा जाता था? तो आ, किस सूफी संत को महमूद इलाही कहा जाता था? ऑप्शन सी सही आंसर है, शेख निजामुद्दीन औलिया। ये जो शेख निजामुद्दीन औलिया थे इनको महमूद इलाही भी कहा जाता था। और अगर हम बात करें शेख निजामुद्दीन औलिया की तो ये जो था ये गयासुद्दीन तुगलक के समकालीन हुआ करते थे। यहाँ पर एक और ऑप्शन दिया गया है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती नाम यहाँ पर दिया गया है। तो ये जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे इनके बारे में आप एक और बात याद रखिए, जब मोहम्मद गौरी की सेना जो था वो भारत आई थी तो मोहम्मद गौरी की सेना के साथ जो था वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत आए थे। तो ये दो क्वेश्चन आप यहाँ से याद रखिए। क्वेश्चन नंबर 66 देखिए, यहाँ पर पूछा गया है who among the following was illiterate, इनमें से कौन से अनपढ़ थे? तो अनपढ़ की बात करें तो अकबर जो था वो अशिक्षित थे, अनपढ़ थे। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर होगा। अब अकबर अनपढ़ थे तो अकबर के बारे में क्या क्या क्वेश्चन HPSSC पूछता है। पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर के कार्यकाल के दौरान हुआ था। कब हुआ था? 1556 में हुआ था। अकबर ने जो था वो दीन इलाही की स्थापना भी की थी। कब की थी दीन इलाही की स्थापना? 1582 में जो था वो दीन इलाही की स्थापना की गई थी। अकबर के कार्यकाल के दौरान जो था वो नौ रत्न हुआ करते थे। इनमें अबुल फजल आते थे, फैजी आते थे, बीरबल आते थे, तानसेन आते थे, अब्दुल रहीम खान खाना आते थे, टोडरमल आते थे, राजा मानसिंह आते थे, मुल्ला दो प्याज आते थे, हकीम हुमाम आते थे। तो ये नवरत्न अकबर के कार्यकाल के दौरान हुआ करते थे। अकबर के नवरत्नों के बारे में जो है वो कई बार क्वेश्चन पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये पूछते हैं, Shivaji defeated the Mughal in the battle of. तो शिवाजी ने किस युद्ध में मुगलों को पराजित किया था? शिवाजी ने जो था वो सलहार के युद्ध में मुगलों को पराजित किया था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर। अब शिवाजी से, शिवाजी के बारे में क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहले तो याद रखिए कि शिवाजी का जन्म कब हुआ, कहाँ पर हुआ था। शिवाजी का जन्म जो था वो शिवनेर के किले में हुआ था। ये जो शिवनेर का किला है ना, यहाँ पर शिवाजी का जन्म हुआ था। शिवाजी की माता का नाम कई बार पूछ लिया जाता है। इनकी माता का नाम जीजाबाई था और इनके पिता का नाम शाहजी भोंसले था। ये तो बेसिक बेसिक क्वेश्चन है शिवाजी के बारे में। एक पुरंदर की संधि इनके कार्यकाल के दौरान हुई थी। पुरंदर की संधि कब हुई थी? 1665 में जो था वो पुरंदर की संधि जो था वो हुई थी। शिवाजी के कार्यकाल के दौरान जो था वो पेशवा किसको कहते थे? तो पेशवा जो था वो प्रधानमंत्री को कहते थे या फिर जो मुख्य प्रधान होता था उसको पेशवा कहा जाता था। अमात्य किसको कहते थे? अमात्य जो था वो राजस्व मंत्री को कहा जाता था। जो राजस्व मंत्री था उसको अमात्य कहते थे। दबीर किसको कहते थे? दबीर जो था वो सुमंत को कहते थे या फिर विदेश मंत्री को दबीर कहते थे। वाक्यनवीस किसको कहते थे? तो वाक्य वाक्यनवीस उस मंत्री को कहा जाता था जो राजा के दरबार की प्रतिदिन की कार्य कार्यवाही जो होती थी उसकी खबर रखता था, उसको वाक्यनवीस कहा जाता था। तो ये कुछ बेसिक बेसिक सी टर्म्स हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो इनको याद रखिए। अगर मराठा साम्राज्य के बारे में हम बात करें तो यहाँ पर पानीपत का तृतीय युद्ध से युद्ध भी हुआ था। पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? ये हुआ था 1761 में। 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई जो था लड़ी गई थी। ये सब याद रखिए। क्वेश्चन नंबर 68 देखिए, who were the first European to reach India for trade. तो वे प्रथम यूरोपियन कौन थे जो व्यापार के लिए सबसे पहले भारत आए थे? तो व्यापार के लिए सबसे पहली बार भारत जो था वो पोर्टुगीज आए थे, पुर्तगाली आए थे। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से कि जो वास्को डी गामा था वो कौन था? वो भी एक पुर्तगाली था। ये कब भारत आया था? ये 1498 में जो था वो भारत आया था। ये कहाँ पर आया था? तो ये कालीकट के समुद्र तट पर जो था वो भारत में आकर उतरा था। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि पुर्तगाली के बाद दूसरे, मतलब जो वास्को डी गामा था उसके बाद दूसरा पुर्तगाली कौन था जो भारत आया था? दूसरा पुर्तगाली यात्री था पेड्रो अल्बेयर्स कैब्रल, ये भारत आया था। तो ये सब आप याद रखिए। अभी पूछा गया था एग्जाम में कि वास्को डी गामा कब भारत आया, तो ये बेसिक बेसिक क्वेश्चन पूछ जाते हैं। 69 में देखिए क्या पूछा गया है। यहाँ पर पूछा गया है द विजय स्तंभा, जिसको टावर ऑफ विक्ट्री भी कहते हैं, ये कहाँ पर? चित्तौड़ में स्थित है। इसको किसने बनाया था? चित्तौड़ में विजय स्तंभ की स्थापना जो था वो राणा कुंभा के द्वारा करवाई गई थी। ऑप्शन बी राणा कुंभा जो है वो सही आंसर है। अब पहले तो पता होना चाहिए कि विजय स्तंभ कहाँ पर है। विजय स्तंभ चित्तौड़ में स्थित है। चित्तौड़ कहाँ पर है? तो ये राजस्थान में पड़ता है। अगर हम बात करें कि ये कब बनवाया गया था तो इसकी कंस्ट्रक्शन जो था वो राणा कुंभा के द्वारा कराई गई थी 1448 में। राणा कुंभा जो था वो कहाँ के राजा थे? ये मेवाड़ के राजा हुआ करते थे। इसको बनवाया क्यों जाता था? इसको बनवाया गया था विक्ट्री जब कहीं पर होती थी तब इस तरह के स्तंभ जो था वो बनवाए जाते थे।
तो इस टाइम इन्होंने जो था वो मालवा और गुजरात के ऊपर जो था विक्ट्री अपनी की थी, तो इसीलिए इन्होंने ये विजय स्तंभ बनाया, जिसको चित्तौड़गढ़ में बनाया गया, राजस्थान में बनवाया गया, राणा कुंभा के द्वारा बनवाया गया। ये सब याद रखें। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी देखिए, Who converted Sikhs into martial race. तो किसने सिखों को एक सामरिक जाति में परिवर्तित किया? सिखों को एक मार्शल रेस में परिवर्तित किया गया था गुरु गोविंद सिंह के द्वारा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। गुरु गोविंद सिंह ने इसको किया था। एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी, तो खालसा पंथ की स्थापना जो था वो भी गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा की गई थी। सबसे पहले सिख गुरु कौन थे? तो गुरु नानक देव सबसे पहले सिख गुरु थे। गुरु मुखी लिपि, गुरु मुखी लिपि जो है इसके जनक किसको कहा जाता है? तो गुरु अंगद को जो है गुरु मुखी लिपि का जो है गुरुमुखी लिपि का जनक कहा जाता है। ये क्वेश्चन एलाइड के एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। गुरु ग्रंथ साहिब की स्थापना किसने की थी या फिर इसका संकलन किसने किया था, ये क्वेश्चन भी एलाइड में पूछा जा चुका है। तो इसका संकलन अर्जुन देव ने जो था वो किया था। अकाल तख्त की स्थापना किसने की थी? तो अकाल तख्त की स्थापना गुरु हरगोबिंद के द्वारा जो था वो की गई थी। अभी क्वेश्चन मैंने आपको बताया कि गुरु नानक देव का जन्म कहाँ पर हुआ था। गुरु नानक देव का जन्म तलवंडी में हुआ था। तो ये सिख धर्म से रिलेटेड कुछ बेसिक बेसिक से क्वेश्चन है, आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है हाथी सिस्टम कंसर्न। तो ये जो हाथी सिस्टम है ये किससे कंसर्न है, किससे संबंधित है? तो हाथी सिस्टम जो है ये बंधुआ मजदूरी यानी कि बॉन्डेड लेबर से संबंधित है। ऑप्शन बी सही, ऑप्शन ए जो है बॉन्डेड लेबर इसका सही आंसर होगा। बॉन्डेड लेबर से ये संबंध रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है great stupa at Sanchi is in. तो सांची की महान स्तूप कहाँ पर है? सांची का स्तूपा कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में पड़ता है। ऑप्शन बी मध्य प्रदेश इसका सही आंसर होगा। ये एक बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट है और ये जो है ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में भी शामिल है। मध्य प्रदेश में और कौन कौन सी साइट्स हैं जो इंपॉर्टेंट है? एक तो खजुराहो टेम्पल्स हो गया, ये कहाँ पर है? खजुराहो मध्य प्रदेश में पड़ते हैं और ये भी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में जो है वो शामिल है। भीमबेटका रॉक कहाँ पर है? भीमबेटका रॉक जो है ये भी मध्य प्रदेश में पड़ती है और ये भी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल है। भीमबेटका को 2003 में जो था वो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था और जो सांची स्तूपा है इसको 1989 में किया गया था और खजुराहो को 1986 में किया गया था। ये आप याद रखिए कि इनको कब कब जो था वो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था और मध्य प्रदेश से कौन कौन सी ऐसी साइट्स हैं जो यूनेस्को की लिस्ट में शामिल है। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि एलिफेंटा केव्स कहाँ पर है? एलिफेंटा केव्स के बारे में आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि ये केव्स कहाँ पर पड़ती हैं। क्वेश्चन नंबर 56 देखिए, capital of Satavahana was located at. तो सातवाहनों की जो राजधानी थी वो कहाँ पर थी? इनकी राजधानी पैथन में पड़ती थी। ऑप्शन डी पैथन जो है वो सही आंसर होगा। सातवाहन वंश की स्थापना बात करें तो इसकी स्थापना किसने की थी? तो सातवाहन वंश की स्थापना जो था वो सिमुक के द्वारा की गई थी। कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सातवाहन वंश के महानतम शासक कौन थे? तो सातवाहन वंश के जो महानतम शासक थे वो थे गौतमी पुत्र सतकर्णी। और सातवाहन वंश के अंतिम महान शासक कौन थे? तो सातवाहन वंश के अंतिम महान शासक जो थे वो थे यज्ञश्री सातकर्णी। यज्ञश्री सातकर्णी का नाम याद रखिए। तो ये सातवाहनों के बारे में आप थोड़ा थोड़ा याद रखिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है third Sangam was held at, तो तीसरा संगम कहाँ पर हुआ था? थर्ड संगम जो था वो मदुराई में हुआ था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है मदुराई। इसके बारे में याद रखिएगा कि third Sangam was held at Madurai. माना जाता है कि पहला संगम जो था वो भी मदुराई में हुआ था और इस संगम के बारे में हमें जो है वो कुछ ज़्यादा काम नहीं मिलते, ज़्यादा नॉलेज इसके बारे में नहीं मिलती। सेकंड संगम जो था वो कहाँ पर हुआ था? कपाड़ापुरम में ही सेकंड संगम हुआ था और तीसरा संगम जो था वो मदुराई में हुआ था। मोस्ट प्रोबेबली जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है कि तीसरा संगम कहाँ पर हुआ था, तो ये आप याद रखिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट देखिए, who was the court poet of Samudragupta? Samudragupta के दरबारी कवि कौन थे? समुद्रगुप्त के जो दरबारी कवि थे वो थे हरिसेन। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर होगा। अगर हम बात करें समुद्रगुप्त के बारे में, देखिए समुद्रगुप्त जो था इस इन्होंने जो था वो कविराज की उपाधि भी धारण की, तो इनको कविराज भी कहा जाता था। समुद्रगुप्त को जो था वो भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा था? इनको भारत का नेपोलियन वी ए स्मिथ के द्वारा कहा गया था। समुद्रगुप्त के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में क्वेश्चन पूछ जाते हैं। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में याद रखिए कि इनके कार्यकाल के दौरान जो था वो फाह्यान एक चीनी यात्री था, इसने जो था वो भारत की यात्रा की थी। और समुद्रगुप्त के जो दरबार था इसमें कुछ कवि भी थे, जैसे कि कालिदास इनमें आते हैं, वेताल भट्ट इनमें आते हैं, अमर सिंह इनमें आते हैं। तो ये कुछ फेमस ऐसे दरबारी कवि थे जो जो चंद्रगुप्त द्वितीय के कार्यकाल के दौरान में हुआ करते। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में याद रखना है, समुद्रगुप्त के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर पूछा गया है हर्षवर्धना वॉज डिपिक्टेड बाय, तो हर्षवर्धना को किसने हराया था? तो देखिए हर्षवर्धना को पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा हराया गया था। ये क्वेश्चन कम से कम चार पांच बार अभी तक पूछा जा चुका है, मे बी ज़्यादा ही पूछा गया होगा। तो पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हराया था। पुलकेशिन द्वितीय जो थे ये एक चालुक्य शासक थे और इन्होंने इनको हराया था, किसको? हर्षवर्धन को। हर्षवर्धन के कार्यकाल के दौरान जो था एक चीनी यात्री ने भारत की यात्रा भी की, तो उस चीनी यात्री का नाम था हेनसांग। हेनसांग के द्वारा जो था वो भारत की यात्रा इनके कार्यकाल के दौरान की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है Taxila university was situated in, तो तक्षशिला यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ पर स्थित है? तक्षशिला विश्वविद्यालय पाकिस्तान में पड़ता है। ऑप्शन ए पाकिस्तान जो है इसका सही आंसर होगा। अगर प्रेजेंटली हम बात करें तो तक्षशिला जो है वो पाकिस्तान के रावलपिंडी जिले में जो है वो पड़ती है। ये तो तक्षशिला यूनिवर्सिटी के बारे में आपको पता चल गया। उसी तरह और भी इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे कि नालंदा यूनिवर्सिटी, इसकी स्थापना कहाँ पर किसने की थी? नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा की गई थी। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की स्थापना जो था वो धर्मपाल के द्वारा की गई थी। वल्लभी यूनिवर्सिटी, वल्लभी यूनिवर्सिटी की स्थापना जो था वो भट्टारक के द्वारा की गई थी। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटीज़ मैंने आपको बताई, इनकी स्थापना किस किस के द्वारा की गई थी ये भी याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है the first Indian to reach Antarctica. तो पहले ऐसे कौन से इंडियन थे जो अंटार्कटिका में सबसे पहली बार पहुंचे थे? तो ऐसे इंडियन जो सबसे पहली बार अंटार्कटिका में पहुंचे थे उनका क्या नाम था? G S Sirohi. Option B जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। जी एस सिरोही पहले इंडियन थे जो अंटार्कटिका पर पहुंचे थे। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि पहली महिला कौन थी, ऐसी भारतीय महिला जो सबसे पहली बार अंटार्कटिका पर पहुंची थी, तो वो थी माहिल मूसा। माहिल मूसा का नाम याद रखिए। She was the first Indian woman to reach Antarctica. Next question देखिए, यहाँ पर पूछा गया है who is known as grand old man of India. तो grand old man of India किसको कहा जाता है? तो ये दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अगर बात करें दादा भाई नौरोजी की, तो ये जो था इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी रह चुके थे। तो इनको सबसे पहली बार इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाया गया था 1886 में, कलकत्ता में ये सेशन हुआ था। और दूसरी बार इनको 1893 में बनाया गया था, लाहौर में ये सेशन हुआ था। और उसके बाद तीसरी बार इनको 1906 में बनाया गया था, ये सेशन भी कलकत्ता में हुआ था। और यहाँ पर इनको दा, दादा भाई नौरोजी को जो था वो इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाया गया था। तो ये कुछ क्वेश्चंस आप याद रखिए दादा भाई नौरोजी के बारे में। अगला क्वेश्चन है the first earth summit was held at. तो पहली पृथ्वी सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था रियो डी जेनेरियो में। ऑप्शन बी सही आंसर है, रियो डी जेनेरियो में पहला अर्थ समिट हुआ था। अब ये अर्थ समिट रियो डी जेनेरियो में हुआ था, कब हुआ था ये आपको पता होना चाहिए। तो 1992 में ये समिट जो था वो हुआ था रियो रियो डी जेनेरियो में। तो ये थे कुछ आज के important question. So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.